कि भान्तिय जंता पार्टी जब भी कोई चुनाव लड़ती है चाहे वो प्रदेश का चुनाव हो चाहे वो देश का चुनाव हो चाहे काल कौई भी अनुकूल हो या प्रतिकूल हो आधर नियव प्रदान मंत्री जी ने हमेशा सबसे आगे बढ़ करके ने तुट को सम्हाला है और हमेशा उस चैलेंज को पूरा किया है और उन्होंने अथक प्रियास अथक मेहनत और संगटन और चुनाओं के राजनीती और रननीती की छोटी छोटी बारिकियों से लेकर उस से निकलने वाले नतीजें तक का खुद ध्यान रखते हुए चुनाओं को इस मुकाम तक पहुँचाया है और एक नहीं अनेकों चुनाओं को पहुँचाया है ऐसे हमारे यह स्वी प्रदान मंत्री जी है मित्रों यह जो संदेश इस चुनाओं के नतीजों ने दिया है वो स्पर्श बताता है कि देश ने समझ लिया है कि अगर कोई गाओं को मजबूती दे सकता है तो वो प्रदान मंत्री नरंद्र मौदी जी दे सकते हैं चुनाओं के नतीजों ने तंदेश दे दिया है कि अगर कोई गाओं, गरीब, वंचित, पीड़ित, सोशित, आधिवासी भाई, अनुसुसी जाती का भाई इनको कोई सम्मान के साथ मुक्यधारा में ला सकता है तो वो और कोई नहीं भारत के ये सस्वी प्रदान मंत्री मौदी जी है और इसलिए और इसलिए चाहे महिलाओं का सशक्ति करन हो चाहे किसान को सम्मान देने की बात हो चाहे युवाओं की आकांग्शाओं और आशाओं को आगे बढ़ाने का उनके सपनों को साकार करने का का काम हो वो सब को अगर विश्वास है तो आदर्ण ये पधान मंत्री मोदी जी के उपर है जिनके माध्धम से वो आगे पढ़े मित्रो मैं यहाँ आपको ये भी कहना चाहता हूँ अभी नारे लग रहे थे मोदी जी की गारंटी मोदी जी की गारंटी मोदी जी चुनाओ इस बात को भी पस्ट इंगित करता है कि देश में अगर किसी की गारंटी है तो एक ही गारंटी है वो मोदी जी की गारंटी